हलो दोस्तों नमस्का मैं डॉक्टर सिंप्रजापती उपी फ्रॉम नेपॉल बॉडर से अपने यूटूब चैनल में आप लोग का हार दिख स्वागत करता हूँ दोस्तों वीडियो इस्टार्ट करने से पहले हमारी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा लाश तक देखे एक एक बात को ध्यान से सुने ताक कुछ भी पूछने की जरूरत ना पड़े ठीक है कोई ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं होगी छोटी सी वीडियो है ठीक है जिन लोगों का सेक्स टाइम एकदम जो है डाउन हो गया है ठीक है वीडियो के सामने घुटने टेक देते हैं या जो है श्वपन दोस हो जाता है ठीक है या वीर एकदम पानी की तरह पतला हो गया है ऐसे लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया नुस्का है अगर आप सही से इस्तेमाल करते हो तो ठीक है तो दोस्तों जानकारी देने से पहले हमारी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल पर अगर नए है तो चैनल को सब्सकाइब करके वेल आइकन को प्रेस कर दे ताक हमारे आने वाली हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे हमारे चैनल पर आपको हर तरह की वीडियो मिल जाएगी कोई भी प्रोबलम हो एक स्वाई जेड हर प्रोबलम की वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाल रखा है ठीक है चाहे आपको भैस पंति है या जो है बावासियर की प्रोब्लम है ठीक है या जो है कुष्ट रोग है सफेद दाग है हर तरह की video मैंने अपने channel पर जाल रखे है जाए सब को check ど依ी क कर जाने किसी कोई कोई problem है तो वीडियर को share करेए अगर आप ना जाने आपका एक सेयर किसका कहां पर भला कर दे जिसका भी भला होगा वो आपको दूआ ही देगा तो वीडियो को दोस्तों सेयर जरूर करें लाइक जरूर करें बहुत महनस से वीडियो बनाते हैं आपके लिए टाइम निकाल करके तो वीडियो को सेयर जरूर करें और लाइक करें दोस्ते चलिए अब बात करते हैं टॉपिक पर आते हैं अगर आपका सेक्स पामर एकदम दाउन हो गया है आपको कुछ भी नहीं चल पाते हैं तो आपको क्या करना है आप देखिए इस्क्रीन पर हम आपको दिखा रहे हैं यह तीन समान आपको लेना है काला चना लेना है इसको जो है भून लेना है पीला वाला चना जो होता है ना अंदर उपर से काला काला रहता है नेचे जो है पीला रहता है ठीक है तो ये काला चना लेना है आपको धाई 100 ग्राम ले ले या 100 ग्राम ले ले ठीक है और सक्कर आपको लेना है चाहे गुर वाली सक्कर ले ले वो सफेद वाली होती है दानेदार वाली सक्कर कहीं कहीं इसको चीनी भी कहते हैं तो चीनी सक्कर की चीज होता है ठीक है और एक काला तिल ले ठीक है तो दोस्तों ये तीन समान आपको लेना है इसको जो है बराबर मात्रा में ले चलिए मैं आपको 100 g की मातरा में बता देता हूं अब 100 g जो है प्रॉइक पीस करके इनका बारी खुब पौडर बना ले और इसको जो है आपको किसी जो है काच के बरतन में श्टोर करके रख दें यह दवापका रेड़ी हो गया है अब इसका जो है आपको इस्तेमाल कैसे करना है रात को सोते समय एक गिलास गुनगुना दूध लें और उसमें एक चम्मच डाल करके खुड़ अच्छे से मिला लिए और पी जाएं दोस्तो इसका इस्तेमाल कम से कम आप 40 दिन तक करें ठीक है और खटी चीजे जादा तली भूनी चीजे का परहेज करें नोनवेज ना खाएं गरम मसाला इसका करें नहीं तो गहिस बनाएगा और सही से पचेगा नहीं तो कोई भायदा नहीं करेगा और अगर बीन्डी सराफ सिकरेट तम्हाकु तो Só खा सकते हैं लेकिन बीन्डी सराफ सिकरेट ना पिएं ना खाएं ठीक है इस अब नुकसान दायक है क्योंकि आयरवेद में इतनी ताकत नहीं है कि इन सब चीजों को जहल पाए तो इनका परहेच करें ठीक है 40 दिन तक नुसके का इस्तिमाल करें सेक्स का भी परहेच करें दोस्तों 40 दिन के बाद आप देखेंगे कि गजब की ताकत आपके अंदर आ जाएगी आपका सेक्स पाउर एक दम स्ट्रोंग हो जाएगा ठीक है तो दोस्तों आज के लिए इतना ही बाकी अगर किसी को भी हमसे दवा मंगवानी है लिंग टेड़ा है चोटा है पतला है शेक्स टाइमिंग की कमी है पेसाम में दाज जाता है या दस साल बिस साल हस्त मेहतुन की यह है लिंग दम बरबाद हो गया है शेक्स टाइमिंग जीरो हो गया है तो वीडियो में हमारा वार्टसप नंबर है हमारे number पर message करें लेकिन अगर दवा मंगाना है तो ही message करें दवा नहीं मंगाना है तो message ना करें फार्दों में बक्वास करने के लिए अगर जो भी नुसका मैंने बताया है इसके related message करते हो तो कोई reply ने मिलेगा क्योंकि सब कुछ मैंने आपको बता दिया है गलती आपकी है, आप सही से देखें नहीं है, दो बार, चार बार, दस बार देखो वीडियो को, ठीक है, सब समझ में आग जाए, वीडियो में नुस्के के बारे में पूछने के लिए नहीं ना करें, ठीक है, अधर कोई जानकारी ले ले लिए है, तो वीडियो के नीचे कमे या वीरी में पतलापन है या सुक्रानु एक दमनील है या जो है फ्लोपिन ट्यूब ब्लोक है बीवी की या जो है अंडे की क्वाल्टी अच्छी नहीं है पीसी योडी की प्रोब्लम है किसी भी प्रोब्लम से अगर बच्चे नहीं हो रहे हैं तो आप हमारे हैं से दवा आना है तो मैंसे ना करें फाल तुम्हें बखवास करने के जिए ठीक है आप दवा मंगाईए पक्का फायदा होगा ये गारंटेड दवा है इसमें कोई भी सक नहीं है लेकिन पहले दवा मंगाएंगे तभी तो कुछ होगा ना अब बहुते लोग होते हैं कहते हैं कि भी है तो इस time paper पर मोहर मार करके आपको कौन देगा अगर साधी के दस साल भी साल हो गए है तो दस साल भीस साल में दवा भी तो करा आये होगे आप पता नहीं लागों की दवा करवा लिए तो वहाँ पर तो नहीं मांगें गारंटी गारंटी हम मैं आपको 10,000-20,000 में क्या गारंटी दूँगा ठीक है अगर जिनको विश्वास है वो मैसेज करें दवा मंगाए पका फायदा होगा ठीक है तो दोस्तों आज के लिए इतना ही मिलते हैं फिर नेस्ट वीडियो में ओके थाइंक्यूँ